हेलो गाइस तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं वीवो के वी ट्वेंटी फाइव के बारे में, जो कि vivo V twenty five pro का छोटा भाई है। और चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि बॉक्स में हमें क्या मिलता है। तो बॉक्स में हमें मिलता है फ़ोन मिलता है, चार्जर मिलता है, केबल मिलती है, हमारे दु, प्यारे दुलारे प्रॉपर्टी पेपर्स मिलते हैं और दोस्तों को चुबाने के लिए सिम इजेक्टर टूल भी मिलता है। तो यह बॉक्स में हमें काफ़ी अच्छे वाले कंटेंट्स दिए गए हैं। हम विश मतलब मैं विश करता हूँ कि वीवो ना फ्यूचर में भी हमें बॉक्स में यही सारा माल दे, कुछ बॉक्स से हटाए ना। तो चलिए बात करते हैं बिल्ट एंड क्वालिटी के बारे में। तो जो फ्रेम्स है वो प्लास्टिक के है और जो बैक है वो भी और प्लास्टिक फ्रेम्स है और डिस्प्ले पे हमें शॉर्ट सेंसेशन की प्रोटेक्शन मिलती है। तो जो शॉर्ट सेंसेशन है वो ज़्यादा प्रोटेक्ट नहीं करती डिस्प्ले को, अपना गोरिल्ला ग्लास ही बेटर है, लेकिन ये पता नहीं वीवो क्यों करते हैं ऐसा। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। 6.44 इंच का फुल एच डी प्लस एक एमोलेड डिस्प्ले मिलता है हमें, जिसमें हमें 90 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट मिलता है। इतना ज़्यादा रिफ्रेश रेट देने की क्या ज़रूरत थी वीवो? हमें 60 हर्ट्स देते दे, दे देते उससे अच्छा चल जाता वो भी। ये फ़ोन आप 25,000 से भी ज़्यादा प्राइस में बेच रहे हो और वो भी 90 हर्ट्स के रिफ्रेश रेट के साथ। आज मोटोरोला 20,000 के फ़ोन में 120 हर्ट्स दे रहा है और आप 90 हर्ट्स दे रहे हो। मोटोरोला से कुछ ज्ञान लो ना। मोटोरोला तो कितने मतलब अच्छे स्पेक्स देता है ट्वेंटी थाउज़ेंड के नीचे, तो वैसे आप करते क्यों नहीं, करना चाहिए आपको भी। तो यहाँ पे हमें 90 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट मिलता है, 180 हर्ट्स का टच सैम्पलिंग रेट है और इस फ़ोन में हमें डिस्प्ले में 1300 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, जो कि आउटडोर में ज़्यादा ब्राइट हो सकता है ये डिस्प्ले। मतलब वीवो ने यहाँ पे अच्छा काम किया है कि डिस्प्ले में हमें ज़्यादा आउटडोर पीक ब्राइटनेस दे दी। नहीं तो आजकल के ब्रांड क्या करते हैं, 800 नीट्स की नॉर्मल ब्राइटनेस देते हैं और 1000 नीट्स की टिपिकल ब्राइटनेस। बाकी H D R ten plus का सपोर्ट है, तो डिस्प्ले में, में हमें ओके ओके या अच्छा वाला डिस्प्ले हमें मिल जाता है। चलिए बात करते हैं हम लोग प्रोसेसर के बारे में। तो इसमें हमें डायमेंसिटी 900 5G चिप मिलती है, जो कि बहुत ज़्यादा पुरानी, एक डेढ़ साल तो ये चिप पुरानी है। सिक्स नैनोमीटर पे ये बेस्ड है। लेकिन एक अच्छी बात है, ये चिपसेट है ना, हीट नहीं होता। मतलब ये नॉर्मल अपना 42 तक जाता है, लेकिन उससे ज़्यादा ये हीट नहीं करता है।
हीट क्यों नहीं करता है? क्योंकि इसमें लिक्विड कूलिंग सिस्टम लगाया गया है और ऊपर से प्रोसेसर भी हीट नहीं करता। तो मतलब आपका फ़ोन मस्त ठंडा ठंडा रहे, रहने वाला है। गर्म हॉट नहीं होगा फ़ोन, वार्म के साइड में रहने वाला है। बाकी इसमें दो वेरिएंट्स आते हैं, eight one twenty eight and twelve two fifty six. इसमें हमें L P D D R four X RAM मिलती है और चूना लगाने के लिए U F S two point two की स्टोरेज मिलती। मतलब ये सारी चीज़ें हमें रियलमी ने ट्वेंटी थाउजेंड के नार्जो फिफ्टी प्रो में दिए थे। तो यहाँ पे at least U F S three point one की स्टोरेज वीवो दे देता ना तो और अच्छी बात हो जा जाती। एट जी बी आप एक्सटेंड भी कर पाओगे। मतलब यहाँ पे हमें एट जी बी वाला वेरिएंट लोगे आप तो आपकी सिक्सटीन जी बी हो जाएगी, ट्वेल्व जी बी वाला लोगे तो आपकी ट्वेंटी जी बी तक रैम हो सकती है, लेकिन वो वर्चुअली हो सकती, अपनी हार्डवेयर बेस्ड है ना वो ट्वेल्व जी बी ही रहेगी। चलिए बात करते हैं बैटरी एंड चार्जिंग के बारे में। इसमें हमें फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी मिलती है और वापस कॉस्ट कटिंग के लिए हमें 44 वॉट का चार्जर मिलता है। मतलब 44 वॉट 25,000 से आगे के रेट में थोड़ा कम लगता है, क्योंकि आज हमें ओप्पो ने 80 वॉट का दिया है चार्जर रेनो 8 में, तो देना चाहिए था यहाँ पे। तो कॉस्ट कटिंग पे कॉस्ट कटिंग करते जा रही है, अच्छी बात नहीं है ये। चलिए बात करते हैं कनेक्टिविटी के बारे में। इसमें हमें डुअल 5G के सिम कार्ड लगाने का सपोर्ट मिलता है। बाकी ब्लूटूथ 5.2 है, वाईफाई डुअल मीमो है, डुअल बैंड वाईफाई है इसमें, कैरियर एग्रीगेशन है और 5G के हमें पूरे इसमें हमें नाइन बैंड्स मिलते हैं। नाइन नहीं, पाँच बैंड्स मिलते हैं, बस पाँच बैंड्स। मतलब इतने ज़्यादा कम बैंड्स मतलब वीवो ने दिए हमें, मैं विश्वास नहीं रख पाऊंगा। पांच बैंड्स, वो भी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के फ़ोन में, तालियां होनी चाहिए। मतलब वीवो ने कुछ भी का, फालतू काम करता है वीवो। एक काम जो वीवो ने अच्छा किया है वो है कैमरा में। क्या इसमें 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा आता है जो कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन को सपोर्ट करता है। मतलब यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड है, यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन 2 मेगापिक्सल के पनवती मैक्रो को देने की क्या ज़रूरत थी भाई वीवो, क्या ज़रूरत थी इसे देने की? कोई यूजलेस ही है, फालतू है। बाकी इसमें 50 मेगापिक्सल का eye auto focus front front camera मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा आपकी अच्छी पिक्स ले लेगा और आप बुके फ्लेयर पोर्ट्रेट फ़ोटो निकाल पाओगे इस फ़ोन से। बाकी जो फ्रंट कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का आई ऑटो फोकस वीडियो भी निकाल पाता है।
बाकी इससे आप 4K तक 4K 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे फ्रंट और बैक में। मतलब जब वीवो हाई रेजोल्यूशन का फ्रंट में कैमरा देता है, तभी हमें 4K recording देता है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चीटिंग करता है वीवो। इसकी जो eight one twenty eight variant के लिए प्राइस है, वो है twenty seven thousand triple nine. और जो दूसरा वेरिएंट है ट्वेल्व टू फिफ्टी सिक्स वाला, उसकी प्राइस है thirty one thousand triple nine. मतलब वीवो के फ़ोन्स फीचर में तो फीचरलेस होते हैं, ऐसा मेरा कहना है। कॉस्ट कटिंग ज़्यादा की होती है, मतलब यहाँ पे ओवर प्राइस होते हैं फ़ोन, ऐसा हम बेसिकली कह सकते हैं। तो वीवो को है ना एटलीस्ट प्राइस है ना थोड़ी सी कम रखनी चाहिए। तो रियलमी कैसा करता है, बजट में अच्छे फ़ोन बनाता है, अच्छे स्पेसिफिकेशन देता है। अभी रियलमी नाइन प्रो प्लस आया था, कितना अच्छा कैमरा था उसे, Sony M X seven sixty six sensor था। लेकिन ऐसी चीज़ें हम वीवो से एक्सपेक्ट करना एक हमारी बेवकूफ़ी हो सकती है। तो चलिए दोस्तों, इतना ही था आपकी मतलब मेरी अच्छी वाली वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, कृपया सब्सक्राइब करना ना भूले। फिलहाल के लिए बाय गाइस।